इस समय चारों तरफ इंटरनेट पर Lawrence Bishnoi के ही आपको चर्चे मिलेंगे, जो कि Salman Khan से लेकर दाऊद इब्राहिम और खालिस्तानियों तक सबके पीछे पड़ा हुआ है।
में पंजाबी गायक गिप्पी ग्रेवाल के घर पर गोलीबारी हुई, उसमें भी बिश्नोई गैंग का ही नाम आया। बिश्नोई गैंग ने पिछले साल सितंबर में कनाडा में खालिस्तानी समर्थक सुक्खा दुनेके की हत्या की जिम्मेदारी भी ली। पिछले महीने कनाडा में रैपर एपी ढिल्लों के घर के बाहर गोलीबारी की जिम्मेदारी बिश्नोई गैंग ने ली थी। मई 2022 में पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या Lawrence Bishnoi ने की। साल 2023 में छह महीने के अंदर जो चार बड़े खालिस्तानी मारे गए थे उसे भी Lawrence गैंग से जोड़ा जा रहा। Salman Khan के घर अप्रैल 2024 में पांच राउंड फायरिंग करवाई गई थी, उसमें भी आरोप Lawrence Bishnoi के लोगों पर लगा। अब एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या अपने
अब इन सबके बीच जो Salman Khan का मुद्दा है वो काफी ज्यादा बड़ा बना हुआ है। अब सवाल ये आता है कि Lawrence Bishnoi और उनकी पूरी गैंग सलमान भाई के बीच इतनी जोरों शोरों से क्यों पड़ी हुई है? आखिर माजरा क्या है कि Salman Khan और Lawrence Bishnoi के बीच का कनेक्शन क्या है? तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और प्लीज इस वीडियो को शेयर करके सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। वेल, इसके लिए हमें बिश्नोई समाज के बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा। सबसे पहले बिश्नोई समाज की जो परंपरा है उनकी शुरुआत Guru Jambheshwar द्वारा सन चौदह सौ पिचासी में राजस्थान के मारवाड़ में की गई थी। जम्भेश्वर जो कि बिश्नोई समाज के फाउंडर हैं, वो बचपन से ही उनकी जो रुचि है वो नेचर के प्रति काफी ज्यादा रही है और वो बचपन से ही एक नेचर लवर थे और वो किसी भी जानवर को मारने के सख्त खिलाफ थे और उन्होंने अपने सभी फॉलोअर के लिए 29 रूल या फिर कहें तो प्रिंसिपल बनाए थे जिसको पूरी बिश्नोई समाज फॉलो करती है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि बिश्नोई जो नाम पड़ा है वो इसी 29 रूल की या फिर कहें तो प्रिंसिपल के थ्रू पड़ा है, क्योंकि 20 मतलब 20 और नौ मतलब 9 बोले तो 29 और इसलिए इन्हें नाम दिया गया है बिश्नोई। अब दोस्तों इन 29 प्रिंसिपल या फिर रूल्स में बड़े बड़े प्रिंसिपल और नियम आते हैं, जैसे कि दोस्तों आपको जानवरों को मारना नहीं है, फलने फूलने वाले पेड़ पौधों को काटना नहीं है और आपको हर साल एक पेड़ लगाना है और इस धरती पर जितने भी लाइफ फॉर्म्स हैं आपको उन्हें प्रोटेक्ट करना है। और दोस्तों शायद आप यकीन ना करो, इन 29 रूल के लिए बिश्नोई समाज है वो इतनी सीरियस है कि इन रूल को प्रोटेक्ट करने के लिए वो अपनी जान भी कई बार गंवा चुकी है। और इस कम्युनिटी का एक मंत्र है जिसे वो सभी लोग फॉलो करते हैं, गुरु के वचने निर्खीव चले, यानी दोस्तों गुरु के वचनों का पालन करने के लिए आप जान तक दे दो। दोस्तों ये सभी रूल सिर्फ रूल या फिर प्रिंसिपल नहीं है, बल्कि इनको फॉलो करने वाले भी लोग पूरी डेडिकेशन से इन सभी रूल और रेगुलेशन को फॉलो करते हैं। ईयर 1996 में निहाल चंद बिश्नोई ने एक ब्लैक बक को शिकार से बचाया था, जिसको बचाते बचाते उन्होंने अपनी जान तक दे दी थी। वेल, जिस पर एक अवार्ड विनिंग मूवी भी बनी है जिसका नाम है विलिंग टू सैक्रिफाइस। दोस्तों ये जो ब्लैक बक है यही असली रीजन है Salman Khan और Lawrence Bishnoi के बीच के मैटर का। दोस्तों एक शख्स अनिल बिश्नोई, जिन्होंने पूरे देश भर में करीब दस हजार से भी ज्यादा ब्लैक बक्स चिंकारियां हिरण को शिकारियों से बचाया है और उन्हीं शिकारियों के खिलाफ इन्होंने करीबन दो सौ से भी ज्यादा अकेले लीगल मुकदमे भी लड़े हैं। वहीं दोस्तों राम बिश्नोई कहने को तो एक पंचर लगाते हैं, लेकिन उन्होंने करीब 2000 से ज्यादा जानवरों को रेस्क्यू और रिहेबिलिटेट कराया है। अगर हम ओवरऑल समझें इस कम्युनिटी को, तो जो बिश्नोई कम्युनिटी है वो वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करती है एनी हाउ कंडीशन, और अपेरेंटली इसी कम्युनिटी से Lawrence Bishnoi आते हैं। इसलिए माना जाता है कि वो सलमान भाई से इतना नाराज हैं, क्योंकि 1998 में आई फिल्म Salman Khan की फिल्म हम साथ साथ फिल्म के शूटिंग के दौरान सलमान भाई ने दो ब्लैक बक्स को शूट किया था। वहीं बिश्नोई समाज का मानना है कि Salman Khan को इस हत्या के लिए मुक्तिधाम मुकाम जाकर क्षमा मांगनी होगी, क्योंकि राजस्थान के बीकानेर में स्थित है और ये जो स्थान है उसे Guru Jambheshwar का फाइनल रेस्टिंग प्लेस भी कहा जाता है। और बिश्नोई समाज का कहना है कि Salman Khan को Guru Jambheshwar जी से जाकर माफी मांगनी चाहिए। Lawrence Bishnoi का ऐसा मानना है कि जब तक Salman Khan वहां जाकर माफी नहीं मांगते वो जब तक सजा के हकदार बने रहेंगे। हाँ दोस्तों, उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन जरूर मिली होगी। कमेंट्स में जरूर बताना आपका ओपिनियन क्या है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इन सब चीज को लेकर। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के शेयर भी जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।